ओके भाइयों, तो आप सभी लोगों को सबसे पहले तो जय हिंद। आए हमें डेट्स पता है, डेट्स क्या है आपको पता है, फोर्टीन्थ जुलाई। फोर्टीन जुलाई से आपका एग्ज़ाम है, फोर्टीन जुलाई से मतलब प्री शेड्यूल्ड है। और जब हमें डेट्स पता चल जाती हैं तो एक सबसे अच्छी चीज़ जो मुझे भी लगती है कि प्लानिंग हो जाती है। प्लानिंग हर स्टेप में होनी चाहिए, मैं ये बात हमेशा बोला बोलता रहूँगा। सिलेबस, प्लानिंग और पीवाईक्यू इन सब का कोई सब्सटीट्यूट नहीं हो सकता। उसी हिसाब से हमें मॉक देखने हैं, हमें कितने मॉक दे सकता हूँ। तो अभी जो टाइम अपने पास है वो थ्री मंथ्स का है। थ्री मंथ मतलब हम ये बोल सकते हैं कि नब्बे दिन है अपने पास। अगर नब्बे दिन है, उसमें भी अभी मैं आपको समझाने वाला हूँ कि उन नब्बे दिनों में कैसे हम अपना बेस्ट आउटपुट दे सकते हैं, क्या हम ज़्यादा से ज़्यादा कर सकते हैं जिससे हमें फ़ायदा हो और एक हम अच्छा स्कोर करें। शुरू करेंगे, ज़्यादा टाइम नहीं लेते हैं। सबसे पहले मैं कुछ बातें आपको बताना चाहता हूँ। जैसे सबसे पहली चीज़ आप समझिए, आपको पता है टाइम कितना है आपके पास, ये चीज़ आपको क्लियर हो गई है। अब जब हमें टाइम पता है तो देख लेते हैं टाइम लाइन। टाइम लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं टाइम लाइन का मतलब ये होता है कि इस टाइम में हमारे क्या एक्शन होंगे, क्या हमारी स्ट्रैटेजी होगी, किस हिसाब से हम अपनी चीज़ें शेड्यूल करें और उसके हिसाब से रोज़ पढ़ें। क्योंकि जब हम प्लानिंग करते हैं तो हमारे गोल के अचीव होने की जो संभावना है वो बढ़ जाती है। अब समझो, अभी है आपका अप्रैल, समझिए अभी अप्रैल है और आपका एग्ज़ाम है जुलाई में। तो मैं कह रहा हूं कि यहाँ पे जो डेज हैं आपके वो ऐसे हैं। इन सब का जो बेस है, प्लानिंग का जो बेस है वो क्या होगा, मतलब ऐसे हर तरीके के लोग आप देख रहे हो, तो कुछ लोग ऐसे होंगे, मैं आपको समझाना चाहता हूं कि जो बेस होने वाला है वो हमारी प्लानिंग का वो होगा मॉक। मतलब मॉक के बेस पे ही हम डिसाइड करेंगे कि हम किस तरीके से तैयारी करें। अब एक बार मॉक में आप पहले नंबर देखिए, मतलब एक आपको कोई भी चाहे प्रीवियस ईयर हो, प्रीवियस ईयर में बस डिफरेंस यही आता है कि करंट अफेयर के क्वेश्चन चेंज हो जाते हैं, बाकी और कोई डिफरेंस नहीं होता है। तो उस हिसाब से आपको कोई भी एक पीवाईक्यू देना है, कोई भी एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन मतलब प्रीवियस ईयर पेपर देना है, उस प्रीवियस ईयर पेपर को दे सकते हो या कोई भी एक मॉक आप दीजिए, उस एक मॉक के आप नंबर देखिए, मतलब 200 में से आपके कितने मार्क्स आ रहे हैं। कुछ लोग ऐसे होंगे जिनके मार्क्स अभी 80-90 होंगे या इससे भी कम हो सकते हैं, बहुत सारे लोग हैं, क्योंकि सबके लिए डुएबल है। कुछ भी अभी क्या है कि आप देखो प्रीलिम्स है क्वालिफाइंग, अब जब कोई चीज़ क्वालिफाइंग है तो वो अभी अगर अच्छे से कोई प्लान करेगा तो मेंस के लिए हमारे पास 6-7 महीने, मेन मेंस ही है, क्योंकि सिलेक्शन जो होना है वो आपका मेंस के बेसिस पे होना है। उस चीज़ को आप दिमाग में रखिए। तो कुछ लोग होंगे जिनके 80-90 मार्क्स आ रहे होंगे, कुछ लोग ऐसे होंगे जिनके मार्क्स 120 या 30 आ रहे होंगे और कुछ लोग ऐसे भी होंगे जिनके 150 प्लस मार्क्स आ रहे होंगे। तो भाई साहब पहले जो ये लोग हैं जिनके 150 प्लस मार्क्स आ रहे हैं, इनको प्रीलिम्स की टेंशन कोई मतलब उनको, उनके लिए जो एक चीज़ दिमाग में अभी होनी चाहिए, मेंस, टाइपिंग, कंप्यूटर, ये सब अभी से आप सोचो, क्योंकि आप जब मेंस के लिए भी पढ़ोगे तो ये स्कोर आगे ही बढ़ेगा। आप मेंस पढ़ोगे तो ऐसा नहीं कि प्रीलिम्स में मार्क्स कम हो जाएंगे, आपके मार्क्स बढ़ने ही बढ़ने हैं। मैं अभी समझाता हूँ मेन ये लोग जिनके मार्क्स ये आ रहे, क्योंकि आपका टारगेट अभी यही होना चाहिए कि 120-30 नंबर आने लगे मॉक में। 120-30 से नंबर जब आने लगेंगे, इसका मतलब आपको प्री के लिए अब कोई कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है, अब जो है वो मेंस है। अब समझिए जिन लोगों के इतने मार्क्स आ रहे हैं उनको करना क्या है। सबसे पहली चीज़ मैं मॉक क्यों बोलता रहता हूँ, मॉक को समझो। मॉक केवल एक तरीके का नहीं होता है। अभी क्या है, मॉक आपको हर टाइप का मिलेगा। कुछ मॉक ऐसे होते हैं जो फुल लेंथ मॉक होते हैं, कुछ मॉक ऐसे होते हैं जो सेक्शनल होते हैं, और कुछ मॉक ऐसे होते हैं जो चैप्टर वाइज और टॉपिक वाइज होते हैं। हर मॉक की अपनी एक अलग इंपॉर्टेंस है। वो इंपॉर्टेंस ये है कि जो फुल लेंथ मॉक है वो मॉक होते हैं आपको ऑल इंडिया रैंक बताने के लिए, आपका ओवरऑल परफॉर्मेंस अभी क्या चल रहा है वो बताने के लिए होते हैं। जबकि आपके सेक्शनल मॉक जो होते हैं वो आपको प्रैक्टिस करवाने के लिए होते हैं कि अगर आपका कोई पर्टिकुलर सेक्शन क्या है कमज़ोर है, जैसे प्रीलिम्स में हो सकता है जिनके 80-90 मार्क्स आ रहे हो उनका एक सेक्शन इतना कमज़ोर है कि शायद उसमें 10 या 15 मार्क्स आ रहे हो, हो सकता है किसी के इंग्लिश में 15 मार्क्स आ रहे हो, तो उनके लिए क्या होता है कि सेक्शनल मॉक होता है। अब मैं समझाना चाहूँगा कि जिनके इतने मार्क्स आ रहे हैं उसका रीज़न यही है कि शायद उनका एक जो सेक्शन है या दो सेक्शन बहुत कमज़ोर है। अभी आप कम से कम 15-20 दिन उस सेक्शन को टाइम दो, क्योंकि इससे आपका सिलेक्शन क्या प्री भी नहीं निकलने वाला। तो जब आप इस और कैसे वो दोगे, उसके लिए सबसे इंपॉर्टेंट है सिलेबस। सिलेबस कैसे करना है वो भी मैं अभी आगे समझाऊंगा आपको एक एक चीज़। तो सिलेबस जैसे आप उस सेक्शन का एक बार कर लिए तो उसके बाद उसके सेक्शनल पीवाईक्यू जितने आए हैं अभी तक, जितने भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आए हैं उस पर्टिकुलर सेक्शन के, वो सारे आपको दे जाने हैं। आपका डेफिनेटली स्कोर इंप्रूव होगा और अगर वो स्कोर इंप्रूव होगा तो ओवरऑल आप इतने मार्क्स करने लगोगे, और जहां इतने मार्क्स हो गए वहीं समझ लीजिए कि आपको अभी मेंस की तैयारी करनी है। या फिर हो सकता है कभी-कभी आपका पढ़ने का मन नहीं कर रहा है, कुछ नहीं कर रहे, मॉक दीजिए चैप्टर वाइज, 10 मिनट का होता है, 5 मिनट का, 15 मिनट, जो भी आपका टाइम है आप चैप्टर वाइज करिए, कुछ करिए, इसका कोई सब्सटीट्यूट नहीं है। अब लौटते हैं अपने टाइमलाइन पे। अब समझिए यहाँ पे, तो एक चीज़ मैंने कह दी कि आप इतना समझ गए एक बार, ये टाइमलाइन मतलब हर आदमी के लिए अलग होगी। तो एक चीज़ तो इसमें मॉक ऐड हो गई कि जिन लोगों के मार्क्स कम हैं उनको एक या दो मॉक प्री के डेली देने हैं, ये उनके लिए मतलब ये तो रहेगा ही रहेगा, चाहे कुछ भी हो जाए, मतलब एक या दो मॉक, एक मॉक तो ज़रूरी है और दो मॉक भी दे सकते हो तो आप दो, क्योंकि उसी से आपका इम्प्रूवमेंट होगा। क्योंकि जब 80-90 मार्क्स आप करते हो मतलब आपका सिलेबस सही है, मैं इसीलिए सिलेबस के लिए ज़्यादा नहीं बोल रहा। पर अगर कभी आपको लगता भी है कि सिलेबस करना है मुझे फिर से या मतलब सही से, तो उसका जो सोर्स होना चाहिए वो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन ही होना चाहिए, क्योंकि उससे क्या है आपकी रेलेवेंसी रहती है, आप वही चीज़ें पढ़ते हो जो ज़रूरी है। दूसरी बात करते हैं कि यहीं पे आपको लिखना है कि यार कुछ चीज़ें ऐसी हैं, जैसे एक चीज़ मैं बहुत इंपॉर्टेंट आपको यहाँ पे बताना चाहता हूँ, वो अभी है टाइपिंग। बहुत लोग इसको इम्पोर्टेंस नहीं दे रहे होंगे अभी। अब आपको लग रहा होगा कि ये क्या बोल रहे हैं, मेंस के अभी से ही टाइपिंग की बात कर रहे हैं। हाँ, इसलिए क्योंकि टाइपिंग लास्ट टाइम नहीं होती है। बहुत लोगों को लगता है मेंस पे पहले मैं कर लूँगा, क्योंकि मेंस के टाइम और प्रेशर होता है स्कोर इम्प्रूव करने का। उस टाइम तो यही लगता है कि स्कोर अगर मेरा 200 250 आ रहा है तो मेरा तो वैसे भी नहीं होना, तो टाइपिंग क्यों करूं। मैं इसलिए कह रहा हूं एक बार अभी आप टाइपिंग को 30 तक पहुंचा दीजिए, 30 तक, क्योंकि आप समझिए यार कि आप मान लो प्री कर लिया, मेंस कर लिया और टाइपिंग ही नहीं, तो क्या हो सकता है, कुछ नहीं। क्योंकि मैं कह रहा हूँ कि मेरे बहुत सारे ऐसे फ्रेंड रहे हैं जिनके इस बार 22 में 300 प्लस मार्क्स हैं और वो टाइपिंग और कंप्यूटर में फेल हैं। तो मैं कंप्यूटर पढ़ने के लिए नहीं बोल रहा, क्योंकि कंप्यूटर ऐसा सब्जेक्ट है जो आप एक हफ्ते में भी कर लोगे, मैं कह नहीं रहा, पर टाइपिंग आप एक हफ्ते में नहीं कर सकते। उसके लिए आपको अभी से ज़्यादा नहीं, पंद्रह पंद्रह बीस मिनट एक दो सेट आपको करने हैं, पर ये टाइमलाइन में है, मतलब एक हो गया मॉक और एक टाइपिंग तो रहेगी ही रहेगी। बाकी चीज़ें आपको समझनी है, वो अपने जो भी आपकी लेवल है, जो आपकी मतलब वीकनेस है, उसके अकॉर्डिंग आपको सेक्शनल मॉक देने हैं, उसी के अकॉर्डिंग आपको चैप्टर वाइज मॉक देना है। अब बात करते हैं डेली शेड्यूल की। डेली शेड्यूल क्यों इंपॉर्टेंट है? मतलब मैं जब पढ़ता था तो मैंने एक भी दिन ऐसा नहीं होगा कि बिना शेड्यूल के पढ़ाई करी हो। शेड्यूल बिगड़ेगा, कभी कभी होगा आप शेड्यूल के हिसाब से नहीं पढ़ोगे, पर इसका मतलब ये नहीं कि शेड्यूल नहीं बनाना है। मेंस के टाइम ऐसा भी हुआ दो दो दिन टास्क वाइज स्टडी हो रही, मतलब जब जीएस रिवाइज करना तो शायद दो दो दिन जीएस ही रिवाइज हो रही, तो ऐसा भी होता है, पर शेड्यूल होना चाहिए। शेड्यूल होने में मैं वही चीज़ें आपको फिर से बताना चाहता हूँ। इंग्लिश आपके ये चार सब्जेक्ट हैं, मॉक और टाइपिंग जिनकी कमज़ोर, बहुत सारे लोग होंगे जिनकी टाइपिंग अच्छी होती है, तो एक बार आप 25-30 तक पहुंचा दीजिए, फिर मेंस के टाइम कर लेंगे। अब बात करते हैं इनकी। अब ये चीज़ हम मैं कह रहा हूँ मॉक एनालाइज करिए आपकी कौन सा सब्जेक्ट कमज़ोर है, कौन सा आपका स्ट्रांग है, क्योंकि अगर हम टाइम देखें तो हर आदमी के पास अगर हम एट आवर की स्लीप मैक्सिमम लेके चले तो सिक्सटीन आवर बचते हैं, जिसमें मैं कह रहा हूँ केवल आपके पास टेन आवर क्वालिटी स्टडी होनी चाहिए। Ten hour quality quality study होगी तो उसमें क्या है आपकी, ये देखिए पांच चीज़ें हैं। तो मैं कह रहा हूँ अगर कोई नॉर्मल बंदा है उसके लिए तो दो दो आवर दे दो, सबसे सही है, दो दो आवर सब में दे दो। मॉक में भी दो आवर लग जाते हैं, एनालाइज करना, सोल्यूशन लिखना, नोट बनाना, सबको दो दो आवर। बाकी अब किसी का मैं देख रहा हूँ कि मैथ बहुत स्ट्रांग है तो वो इसमें एक आवर देगा, और रीजनिंग कमज़ोर है तो उसमें तीन आवर देगा। पर ये दो दो आवर का जो सेगमेंट है ये आपको देखना है कि आपका लेवल अभी क्या है, उसी हिसाब से आपको अपना डेली शेड्यूल पर डे बनाना है। वो भी इस तरीके से मैं बता रहा हूँ, ऐसा नहीं लिखना है इंग्लिश सुबह उठे जैसे या शाम को ही बना के रखना है कि हमें करना क्या है। मेरे पास टाइम लिख लिया, जैसे मैं सेवन सात बजे उठ गया तो मैं करूँगा क्या, यहाँ पे लिखूँगा कि सबसे पहले आज मुझे प्रीवियस ईयर वोकैब करनी है, वो क्या करना है वो आपको देखना है, ये दो घंटे मुझे करनी है आज केवल वोकैब। मैथ्स में मुझे देखना है कि कंपाउंड इंटरेस्ट आज करना है, उसके बाद रीजनिंग में टॉपिक लिखना है आपको, इसमें सीरीज करनी है। तो ये चीज़ जब आप करोगे तो आपको उससे क्या है, माइंड को क्लैरिटी होती है, माइंड में प्रेशर कम पड़ता है और आपको पूरे दिन के लिए एक पैटर्न पता होता है, क्योंकि अपना माइंड पैटर्न पे ही काम करता है, इमेजेस पे काम करता है। जब आप करते क्या हो, ऐसे कुछ बना के रख देते हो तो उससे क्या होता है, माइंड में एक इमेज बन जाती है और माइंड सब चीज़ तो भूल जाएगा पर इमेज को कभी नहीं भूलता। तो उसी लिए मैं बोल रहा हूँ शेड्यूल बनाना ज़रूरी है। अब बात करेंगे रिवीजन और प्रैक्टिस पे। कुछ सारे ऐसे लोग होंगे, बहुत सारे लोग होंगे जो बाईस में पेपर दे चुके होंगे और बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जो नए हैं। तो वो डिपेंड करता है, नए हो तो रिवीजन और प्रैक्टिस मतलब इसकी इंपॉर्टेंस तो है, और अभी आपका मेन फोकस होना चाहिए सिलेबस और पीवाईक्यू। जो एकदम नए हैं उनका पूरा फोकस होना चाहिए इस पे, क्योंकि हो सकता है आप तेईस में ना कर पाओ लेकिन चौबीस आपका फिर श्योर हो जाएगा। एक सिस्टम होता है, इसके बिना रिवीजन प्रैक्टिस का कोई मतलब नहीं है। सिलेबस तैयार करने के लिए मैं बहुत बार बोला है, कोई भी आपको जो यूट्यूब में अच्छा लगता है, किसी की पेड क्लास, कोई भी जो आपको पसंद आता है उससे आप पहले अपना सिलेबस कंप्लीट करिए। उसको करने का जो बेसिस है वो P I Q. P I Q हमेशा मतलब कोई भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की बुक, मैथ हो, रीजनिंग हो, जीएस हो, कुछ भी हो, आपके पास होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद बात आती कि रिवीजन और प्रैक्टिस का मतलब क्या किया जाए। तो प्रैक्टिस का सबसे बेस्ट सोर्स मुझे लगता है वो सेक्शनल मॉक।
भाई मतलब इससे अच्छा तरीका कोई और है नहीं आपको सेक्शनल प्रैक्टिस करने का, क्योंकि जब सेक्शनल प्रैक्टिस की बात होती है, क्योंकि अब जैसे मैथ हम सौ क्वेश्चन लगा रहे हैं, अब बैठे हैं तीन घंटे सौ क्वेश्चन लगा रहे हैं, चार घंटे, उससे कोई फ़ायदा नहीं। आपको 25 क्वेश्चन लगाने हैं, 15 मिनट 20 मिनट, जो मॉक में टाइम दिया जाता है। Sectional mock is the best way to practice math, reasoning, कुछ भी हो, क्योंकि वहाँ पे आपके दिमाग में एक प्रेशर पड़ता है टाइम, और जब टाइम का प्रेशर पड़ता है, क्योंकि एग्जाम में हमें वही झेलना है, एग्जाम में हमें ये नहीं दिखाना मुझे मैथ बहुत आता है, नहीं, विद इन टाइम कौन करता है वही जीतेगा, उसी का सिलेक्शन होगा। तो ये चीज़ आपको दिमाग में रखनी है कि रिवीजन मतलब प्रैक्टिस के लिए सेक्शनल मॉक। अब रिवीजन की बात करते हैं, ये तो बहुत इंपॉर्टेंट है, मतलब उनके लिए जो अभी अच्छा कर रहे हैं पर शायद सिलेक्शन ना ले पाए क्योंकि ये गलतियों की वजह से वो नया पढ़ने के चक्कर में भागेंगे। अगर आपने एक बार सिलेबस कर लिया है, कम ज़्यादा छोड़ो अब उसको, एक बार आपने पी वाई क्यू देख लिया है, अब आप इस पे फोकस करो। रिवीजन के लिए सबसे बढ़िया चीज़ है लिखो, मतलब जो भी चीज़ है उसको लिखो। लिखना कैसे है, जैसे मान लेते हैं मेरे पास एक वोकैब का बुक है या नोट्स है, तो उसकी सारी वोकैब हमने एक बार ऐसे जल्दी जल्दी पढ़ी बोल बोल के। उसके बाद आपको हाईलाइट करना है, कुछ भी वर्ड जो आपको लगता है कि ये यार सही वर्ड है, ये अभी मुझे नहीं आता, उसको हाईलाइट करना है। हाईलाइट करने के बाद आपको एक रफ सीट ले लो, कोई भी ऐसी सी, उसमें वो वो सारे वर्ड लिखने हैं फिर से। अब जब आप लिखोगे ना तो वो एक इमेज फॉर्म होती है दिमाग में, क्योंकि इमेज आपका दिमाग बहुत ज़्यादा समझता है और लिखने से इमेज बनती है, चीज़ समझो। फिर उसके बाद हो सकता है अभी अगले दिन देखना है आपको कि इसमें से आपको कितने वर्ड हैं जो अभी तैयार हो गए, तो हो सकता है कुछ वर्ड तैयार हो जाएंगे, कुछ नहीं। तो ये जो नहीं तैयार हुए इनको फिर से लिखो। ये बेस्ट वे है रिवीजन का। एक बार आपने लिख लिख के रिवीजन करना सीख लिया तो आप एक तो जल्दी भी रिवीजन होगा, बोर भी नहीं होगे, इंटरेस्टिंग लगेगा और याद भी रहेगा लॉन्ग टाइम तक। क्यों? तो ये हो गया प्रैक्टिस और रिवीजन के लिए। अब मैं मेन बात करता हूँ आप लोगों से जो ज़रूरी है। अभी जो 90% लोग गलती करेंगे, अभी बहुत सारे लोगों को लग रहा होगा कि प्री प्री प्री, जब भी मैं भी तैयारी करता था उस टाइम लगता था बस प्री हो जाए कैसे भी करके। ऐसा नहीं होता, हम यहाँ पे तैयारी कर रहे हैं सिलेक्शन के लिए। अभी क्या है, टाइपिंग सब उसी दिन कर दिया, इवन डीवी भी मतलब ऑनलाइन होगा, तो ये मेंस इज मेन, मैंने ये लाइन इसीलिए लिखी है, इसको दिमाग में बिठा लो, लिख के रख लो। मेंस इज मेन, जिस दिन आपका मेंस पेपर होगा वही मेन है, वही मतलब डिसाइड करने वाला सब कुछ। मेंस इज मेन मतलब मेंस का फिर देख लेते हैं ना, मेंस में है क्या क्या। मेंस में आपका जो मेंस होना है वो तो है, मतलब मैं कह रहा हूँ कि जो प्री का पेपर है सेम वही पेपर है, बस तीस तीस क्वेश्चन उनके हैं, पैंतालीस मतलब इंग्लिश में और पच्चीस क्वेश्चन जीएस के। फॉर्मेट बदल जाएगा, पर मैं कह रहा हूँ कि जो आपका प्री का पेपर था मैं कह रहा हूँ वही एक पेपर प्लस अभी आपका ऐड हो जाएगा उसमें कंप्यूटर सेक्शन।
और ऐड हो जाएगा आपकी टाइपिंग। ये तीन कंपोनेंट हैं मेंस के, ओके। तो मैं इसीलिए बार बार बोल रहा हूँ कि आप देखो ना, इन्हीं तीन कंपोनेंट को तो हमें डील करना है। अब आप समझिए कि जैसे ये वाला है सेगमेंट, ये सेगमेंट है, ये सेगमेंट है, इस सेगमेंट में आपने देख लिया कि हमें क्या करना है, जो हम अभी तक करते आए हैं, तो अभी से इसको तैयार करें ना तो अपने आप प्री निकल जाएगा। भाई जो तीस क्वेश्चन की प्रैक्टिस करेगा तो उससे बस दिक्कत क्या है कि वहाँ पे आप पूरे सेक्शन में सफल कर सकते हो। मतलब जो मैथ है, रीजनिंग, जीएस और इंग्लिश, प्री में क्या है आप कहीं से भी कहीं जा सकते हो, पर मेंस में क्या है ये दोनों एक साइड, ये दोनों एक साइड, एक एक घंटे दोनों के लिए मिलेगा, तो आप इधर उधर नहीं जा सकते। टाइम की दिक्कत है, मैं ये नहीं कह रहा प्री से पंद्रह बीस दिन पहले तो मेंस के बारे में सोचना भी नहीं है। अभी तीन महीने हैं, अभी उस हिसाब से तैयारी करनी है कि मेंस का पेपर देना है मुझे, मेंस के हिसाब से पढ़ना है, मेंस ही मेन है। तो टी जब टाइपिंग एक बार आप देख लो कि आपकी टाइपिंग का लेवल क्या है, क्योंकि कभी-कभी हम लोग लगता है टाइपिंग कर लेंगे, ऐसे नहीं होता, आपका लेवल डिसाइड करना पड़ेगा। बहुत सारे ऑनलाइन सोर्सेस हैं, वहाँ जाके आप अपना लेवल देखिए। लेवल भी कैसे देखना है आपको, की स्ट्रोक देखने हैं। पंद्रह मिनट का टाइम लगाना कि पंद्रह मिनट में आप कितने सही की स्ट्रोक कर रहे हो। अगर आप मतलब दो हज़ार कर पा रहे हो तब तो अच्छा है, आप मतलब मेंस के एक हफ्ते पहले भी करोगे तो कर लोगे। पर अगर आप हज़ार कर पा रहे हो, बारह सौ कर पा रहे हो, तो भाई पहले सब कुछ छोड़ो, इसको सही करो। और सही करने के लिए ज़्यादा टाइम नहीं देना, बाकी चीज़ें चलती रहेंगी। पच्चीस से तीस मिनट अपने निकाल के इसको दो, इसके बिना कुछ नहीं होना भाई। ये मतलब अब तो मिनिमम क्राइटेरिया भी है, अगर तुम्हें एरर परसेंटेज भी, तब भी पंद्रह सौ तो करने पड़ेंगे, सोलह सौ वो देखना पड़ेगा कैटेगरी के अकॉर्डिंग। तो मैं बस ये कह रहा हूँ कि तीन सेगमेंट है, जिसमें से कंप्यूटर ऐसी चीज़ है, चलो मैं मान लूँ कि मेन से पहले आप एक महीने करोगे तो हो जाएगा, पर टाइपिंग अभी आपको करनी है। बाकी मैंने समझा दिया आपको क्या तरीका रहने वाला, दिमाग में यही रखना है कि मेन ही मेन है। तब तक मिलते हैं, मैं आपको आगे पर सब्जेक्ट वाइज भी जो मतलब क्या-क्या हमें बुक्स फॉलो करनी चाहिए पर सब्जेक्ट भी मैं बताऊंगा कि जीएस के लिए अलग स्ट्रेटजी क्या होगी। पर जो चीज़ आज मैंने बता दी ये आप दिमाग में रख लो, डेली शेड्यूल, टाइमलाइन एक दिमाग में चलनी चाहिए, ग्राफ आप चिपका लो दीवार में अपने घर पे कि ये ये ऐसे मुझे करना है, इस महीने ये, इस महीने ये, ठीक है। मैंने आपको समझाया, ये चीज़ें आपको कोई नहीं बताएगा, ये चीज़ समझो आप, जो ये समझ गया उसका काम हो जाएगा। कि जैसे मेरे पास मान लो अभी वोकैब मेरी नहीं तैयार है, वोकैब में मैं देख रहा हूँ कि जैसे दस हज़ार वर्ड है मान लेते हैं, तो दस हज़ार वर्ड कैसे किए जाएँ, तो मैं यार देखूँ कि एक महीना है तो एक महीना है, अब दस हज़ार वर्ड हैं तो क्या तीन सौ वर्ड मैं कर सकता हूँ? अगर आप तीन सौ वर्ड कर सकते हो तो यार, जो कि पॉसिबल नहीं है, थोड़ा थोड़ा करके ये आपको देखना पड़ेगा, तभी आप समझ पाओगे अच्छा यार कि तीन महीने में मेरी वोकैब भी नहीं हो पा रही, तो सौ सौ वर्ड करोगे तब जाके आपकी तीन महीने में वोकैब ख़त्म होगी।
ये चीज़ें आपको सोचनी है, बस पढ़ते ही नहीं जाना, टीचर ने क्लास करा दिया, आपने बस लिख लिया, पढ़ लिया, कुछ अपना नहीं देख रहे, अपना लेवल देखना है, हमें कितना करना है, क्या करना है, बहुत सारी चीज़ें, ये सब सोचना है, दिमाग का मतलब अभी से फुल यूज करना है, ठीक है। तो और मेन इंपॉर्टेंट चीज़ तो है ही है कि मेंस जो है वो मेन है, और जब सिलेबस सेम होता है तो यार प्रॉब्लम नहीं होती है, बट हाँ अभी मेंस को दिमाग में रख के चलो। और जिनके मार्क्स कम आ रहे हैं वो प्रीलिम्स के लिए डेडिकेटेड हो, पर जिनके मार्क्स ऑलरेडी 120 130 आ रहे हैं, it means कि आपका सिलेबस हो चुका है। इस चीज़ को आप समझो, रिवीजन प्रैक्टिस पे ज़्यादा फोकस, सिलेबस चलता रहेगा साथ में, मॉक दो, मॉक का कोई सब्सटीट्यूट नहीं है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में सब्जेक्ट वाइज strategy के साथ। Till then take care, bye.